हेलो दोस्तों, welcome to back my YouTube channel. Video को स्टार्ट करने से पहले मैं तुम्हें बता दूं, इस वीडियो को देखने से ज़्यादा सुनने में समझ आएगा। हो सके तो इस वीडियो को ऐसी जगह में देखो जहां का माहौल बिल्कुल शांत हो। मैं तुम्हें YouTube की ऐसी रियलिटी बताऊंगा जिससे एग्री तो करोगे ही और साथ में रिलैक्ट भी कर पाओगे। इस वीडियो को फास्ट एडिटिंग नहीं करूंगा और ना ही सॉन्ग यूज करूंगा, तो आपको इस वीडियो को बड़े ध्यान से सुनना है। तुम्हें पता है YouTube में डेली हज़ारों वीडियो अपलोड की जाती हैं और उनमें से पाँच परसेंट ही रैंक कर पाती हैं और बाकी के 95 परसेंट वीडियो रैंक नहीं कर पाती हैं। आज के टाइम में YouTube में इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस हो रखा है, अगर तुम किसी भी कैटेगरी के वीडियो बना दोगे तो उस कैटेगरी की हज़ारों वीडियो पहले से ही अपलोड होगी। बहुत से लोग कहते हैं कि तुम कुछ यूनिक बनाओगे तो वो सोशल मीडिया में डिमांडिंग होगी, तो तुम्हारी वीडियो में इतने ज़्यादा व्यूज आएंगे कि तुमने कभी सोचे भी नहीं होंगे। लेकिन ये सब सपना है और इस सपना से तुम्हें जागना होगा। ऐसा कोई भी टॉपिक नहीं बचा है कि तुम वीडियो बना सको। यहाँ तक कि 99 लोग YouTube में सिर्फ और सिर्फ पैसा के लिए आते हैं। उन्हें लगता है कि बस वीडियो क्रिएट करूँगा और पोस्ट करूँगा और हज़ारों व्यूज आएंगे और पैसे ही पैसे होंगे, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत से लोग YouTube में आस लगाए बैठे हैं कि सिर्फ एक बार YouTube में सक्सेस हो जाऊं, फिर उसके बाद ज़िंदगी के मज़े ही मज़े होंगे, बट रियलिटी में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं तुम्हें YouTube में डिमोटिवेट करने नहीं आया हूं, बल्कि मैं तुम्हें YouTube की रियलिटी के बारे में बताने आया हूं। और ये वीडियो वही आखिरी तक देख पाएगा जो YouTube में ग्रो होने के लिए मेहनत कर रहा है। बड़े-बड़े क्रिएटर से पूछो कि कितना डिफरेंस रहते हैं वो, कि मन करता है कहीं पहाड़ों में चले जाएं घूमने। तुम अगर कंसिडेंट वाले यूट्यूबर हो ना, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब तुम बहुत मेहनत करके वीडियो क्रिएट कर दो ना और उसमें अपलोड कर देते हो, तो उसके बाद वाली खुशी बहुत मस्त होती है। अगर तुम स्ट्रगल करने वाले क्रिएटर हो तो ये बात बहुत ज़्यादा रिलेट करोगे। जब तुम वीडियो एडिटिंग कर रहे होते हो तो यही लगता है कि जल्दी से वीडियो क्रिएट हो जाए, फिर उसके बाद थोड़ा सा फ्री फ्री लगेगा, फिर वीडियो क्रिएट करने के बाद वाली खुशी स्ट्रगल फिर क्रिएट ही समझ सकता है। मतलब जब कोई बड़ा वीडियो से रिलेटेड रिसर्च कर रहा होता है और सब वो रिसर्च कंप्लीट कर लिया होता है, फिर वो इतना फ्री महसूस होता है और साथ में अंदर ही कॉन्फिडेंस वाली फीलिंग आने लगती है। और तुम में ही कोई ऐसा बंदा होगा जो इस वीडियो को देख रहा होगा, जो रात में सोचते हैं कि कल सुबह थंबनेल का काम कर लूँगा एंड then उसके बाद एंजॉय करूँगा, लेकिन सुबह होते ही उन्हें पता नहीं क्या हो जाता है, किसी भी काम में लग जाते हैं, जिसके कारण वो मेन काम ही भुला देते हैं। भाई तुम मेन काम या तुम्हें जिससे प्राउड फील होता है वो काम पहले कर लो, उसके बाद तुम कुछ भी काम करो, भले ही तुम पूरे दिन एंजॉय करो, लेकिन तुम्हें कोई भी टेंशन नहीं होगी। इवेंट मेरी भी वीडियो अपलोड हो जाती है तो मुझे भी फ्री एंड रिलैक्स महसूस होती है।
YouTube की एक चीज़ बेकार लगती है, वो है कंसिस्टेंसी। अगर तुम हफ्ते में एक वीडियो डालते हो, अगर वो वीडियो एक दिन लेट हो जाए तो YouTube उस वीडियो की रीच की को डिस्क्रीज कर देता है। तो कंसिस्टेंसी तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा, तो इससे तुम्हें ज़्यादा मत घबराना। इवेंट तुम्हारे पापा दुकान या काम पे जाते हैं ना यार, इवेंट कभी कभी मैं भी इतना बिजी हो जाता हूँ कि टाइम निकाल ही नहीं पाता। इसीलिए नेक्स्ट वीडियो को पहले से प्रिपेयर करने का ट्राई करो, जिससे आपकी कॉन्फिडेंस बनी रहे। गाइस एक बात और, जब कोई क्रिएटर अपनी नेगेटिव कमेंट देखता है तो वो अंदर से एकदम परेशान हो जाता है। अगर उसकी वीडियो में 99 पॉजिटिव कमेंट होते हैं और सिर्फ एक कमेंट नेगेटिव आ जाता है तो वो 99 पॉजिटिव कमेंट को छोड़कर सिर्फ एक कमेंट पर ध्यान देता है और उसके चक्कर में नेगेटिव कमेंट के बारे में पूरा दिन सोचता रहता है। तो फिर किसी को नेगेटिव या गंदे कमेंट करने से पहले एक बार ज़रूर सोच लिया करो यार, क्योंकि उसने उस वीडियो को बहुत मेहनत से बनाया होगा। और अगर तुम YouTube में आए हो तो तुम्हें मेहनत तो करना पड़ेगा, वरना तुम्हारा चैनल शुरू होते ही ख़त्म हो जाएगा। और मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, और ये बेसिकली एक मिस्टेक है जो ज़्यादातर न्यू क्रिएटर करते हैं और ऐसी मिस्टेक की वजह से वो YouTube को छोड़ देते हैं। और यदि तुम इस वीडियो को अभी तक देख रहे हो तो मैं तुम्हें एक रियलिटी बताता हूँ। बड़े बड़े यूट्यूबर बहुत मेहनत करते हैं, तभी वो आज जाके इतने फेमस हैं। लेकिन क्या हम जैसे छोटे क्रिएटर ने मेहनत नहीं की थी? उन्होंने हंड्रेड परसेंट दिया था यार, और मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, जितना मेहनत बड़े क्रिएटर करते हैं अपनी वीडियो के लिए, उसमें से दस गुना ज़्यादा छोटे क्रिएटर करते हैं। और ये डार्क रियलिटी है। और मैंने भी इस वीडियो के लिए बहुत मेहनत किया है, तो प्लीज़ यार इस वीडियो को उन लोगों को शेयर करना जिन्हें ये रियलिटी नहीं पता है। उन्हें भी रियलाइज़ कराओ कि एक यूट्यूबर बनना इतना आसान नहीं है। और मुझे पता है 90 परसेंट लोग इन इस वीडियो को स्किप कर दिया होगा, लेकिन कोई बात नहीं यार, अगर तुम इस वीडियो को सुन रहे हो तो बस मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। मैं तुम्हें एक ही बात बोलना चाहूँगा, अभी आने वाली साल में अच्छे से मेहनत कर लो, तुम्हारी पूरी लाइफ सिक्योर हो जाएगी। तो भाई मैं तो चलता हूँ, अगर बात थोड़ी सी भी समझ आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।